હા, મારું નામ ડૉક્ટર દેવેન્દ્ર ચૌધરી છે. હું સર્જરી વિભાગમાં સહ પ્રાધ્યાપક છું અને અત્યારે ડૉક્ટર નિમેશ વર્મા સાહેબના અંડર જે હેડ ઓફ ડિપાર્ટમેન્ટ છે એમના અંદરમાં યુનિટ વનમાં કાર્યરત છું. આપણે ત્યાં દક્ષિણ ગુજરાત ખાતે સિવિલ હોસ્પિટલમાં લેઝર ફેરિંગોપ્લાસ્ટીનું આપણે બે દર્દીના સફળતાપૂર્વક ઓપરેશન કર્યા છે.
नमस्कार, आप देख रहे हैं PUBLIC LIVE NEWS और आपके साथ हूँ राजेश विश्वकर्मा। दरअसल आपको बता दें कि सूरत सिविल अस्पताल में एक ऐसा ऑपरेशन, सफल ऑपरेशन हुआ है जिसकी चर्चा काफ़ी जो है जोरों से हो रही है। क्या है कुछ सफल ऑपरेशन, उसके लिए हमारे साथ सूरत सिविल सुपरिटेंडेंट जो है हमारे साथ मौजूद है। सर, किस तरह का सफल ऑपरेशन हुआ है और इसका जो खर्च है वो कितना था और सूरत में ये पहली बार थे, किस तरह का ऑपरेशन है?
नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर गणेश गोवेकर है, medical superintendent new civil hospital Surat. हमारे यहाँ जो, अ, न्यू सिविल हॉस्पिटल सूरत ये, अ, टर्शरी केयर सेंटर है जो कि साउथ गुजरात का एक सबसे बड़ा, अ, हॉस्पिटल है, अ, विथ मेडिकल कॉलेज अटैच। हमारे यहाँ सर्जरी डिपार्टमेंट की तरफ से डॉक्टर निमेश वर्मा, अ, की जो टीम है उनके द्वारा एक, अ, अ, लेज़र फैरिंगोप्लास्टी करके एक ऑपरेशन हुआ है, जो इन जनरल, अ, जैसे कि कोई, अ, आदमी एसिड पी जाता है तो अंदर जो, अ, अन्न नड़ी और जो श्वास नड़ी और, अ, स्वर पेटी जो बिल्कुल डैमेज हो जाता है, उसके लिए ये ऑपरेशन होता है। ये लेज़र के द्वारा किया गया ऑपरेशन है और इसके द्वारा जो वहाँ पे जो फाइब्रस टिश्यू जो, अ, फॉर्म हुए हैं वो लेज़र के द्वारा हटाया गया है, जिसके कारण, अ, ये आज की डेट में, अ, वो पर्सन, अ, ऑपरेशन के बाद बिल्कुल बहुत सही हो गया है और अच्छी तरह से खाना खा सकता है, अच्छी तरह से बोल सकता है और उसे सांस लेने में भी कोई तकलीफ नहीं होती है। इन जनरल यदि ये ऑपरेशन बाहर करा जाए तो इसको चार से पाँच लाख रुपए का खर्चा आता है, जो कि हमारे नई सिविल हॉस्पिटल की तरफ से ये निःशुल्क तौर पे किया गया है। इन जनरल इससे पहले यदि ये ऑपरेशन की यदि ज़रूरत पड़े तो या तो मुंबई या अहमदाबाद भेजा, आ, जा-, जाना पड़ता था, जो कि अभी हमारे यहाँ, आ, शुरू किया गया है। ये ऑपरेशन शुक्रवार को किया गया है सेकंड स्टेज का। इसके बाद आज हमारे यहाँ दूसरा वापस इसी यही ऑपरेशन किया गया है, जिसका फर्स्ट स्टेज आज हुआ है। इसका सेकंड स्टेज, आ, सात आठ दिन के बाद फिर से करेंगे, जिसके बाद वो, आ, पेशेंट, आ, कम्प्लीटली सही तरह हो जाएगा, ये हमारी आशा है।
सबसे खास अहम बात है कि जो ऑपरेशन आज सूरत सिविल अस्पताल में किया जा रहा है वो ऑपरेशन के लिए अहमदाबाद या मुंबई भेजा जाता था। ये खास तौर पर सुवर-, सूरत सिविल अस्पताल में किया जा रहा है और इस एक मरीज जो है, पेशेंट है, वो टोटली सफल ऑपरेशन हो चुका है, जबकि दूसरा जो ऑपरेशन है उसका फर्स्ट स्टेज हो चुका है, सेकंड स्टेज के लिए उसके लिए अभी टाइम है। हमारे साथ जो है डॉक्टर की जो टीम है उसमें से अहम, अ, सर आपका नाम?
अ, मेरा नाम डॉक्टर देवेंद्र चौधरी है। मैं यहाँ पे, अ, डॉक्टर निमेश वर्मा सर के साथ में as a associate professor department of surgery में काम करता हूँ।
अ, सर, खास करके अगर देखा जाए तो जो, अ, प्रयास था, जो पहले प्रयास था, कई बार दो तीन बार आपने इस, इसी ऑपरेशन को करने के लिए प्रयास किया गया था, तो जब प्रयास असफल रहा तो क्या किस तरह की निराशा रही या फिर फिर से सक्सेसफुल करने के लिए फिर से दोबारा ये किया गया?
नहीं, दो तीन पेशेंट, करीबन तीन पेशेंट में हमको मतलब रिज़ल्ट नहीं मिले थे, उनको दूसरे ऑप्शन के से ट्रीट किया, लेकिन उस टाइम में थोड़ा सेटबैक आता है, लेकिन थोड़ा था कि मतलब नहीं हम कर पाएंगे, और दूसरे पेशेंट्स में हमने किया और हमको रिजल्ट्स भी मिले।
कितनी, कितना उसका सामना करना पड़ता है जब ये ऐसे ऑपरेशन जबकि बहुत अनसक्सेसफुल होते हैं और उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए वापस हमारा जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है डॉक्टरों का वो फिर से जुटाना होता है और सक्सेसफुल ऑपरेशन करना होता है उसके लिए।
नहीं, ये तो मतलब हमारे लाइफ का मतलब सेटबैक, कभी सेटबैक कभी सक्सेस चलता रहता है, लेकिन हम लोग ये करते हैं कि नहीं, एक पेशेंट में चलो कुछ निष्फलता मिली है तो बाकी में हम अच्छा सा मेंटल मोरल और साइकोलॉजिकली बूस्ट होके वापस करते हैं वही चीज़। तो उसमें
हाल, हाल में जिस तरह से एक पेशेंट को पूरी तरह से सफल ऑपरेशन हो चुका है, क्या उसकी हिस्ट्री क्या थी?
वो जो पेशेंट था वो एक्सीडेंटली टॉयलेट क्लीनर एसिड पी गया था, उसमें गले, गले से पूरा उसका मतलब क्लोज हो गया था इसोफेगस, वो खाना नहीं खा पा रही थी और जो भी खाना खाते थे वो मुंह से या नाक से बाहर आ जाता था। तो ऐसे सर्कमस्टेंसेस में हमने पहले एंडोस्कोपी करके देखा कि मतलब पेशेंट का स्टेटस क्या है, उसमें हमको मालूम चला कि नहीं वो गले से कंप्लीट क्लोज़र है फेरिंग्स का। तो ये पेशेंट को हमको आ, हमारे पास लेज़र मशीन अवेलेबल है, तो हमने उसका आ, पीछे के दो तीन फेलियर हुए थे हमारे, उससे थोड़ा कहाँ कहाँ सेटबैक हुआ था वो इम्प्रूव करके इस पेशेंट में हमने किया, जिसमें हमको सक्सेस मिला है।
खास करके दूसरा जो पेशेंट अभी हाल में जो फर्स्ट स्टेज पूरा हुआ है उसको लेकर कितना डॉक्टर की जो टीम है वो किस तरह का ऑपरेशन का फर्स्ट स्टेज पूरा किया, सेकंड स्टेज के लिए क्या प्रोसीजर रही होगी?
सेकंड आज हमने जो किया है उसमें मतलब हमको पार्शियल ओपन करने में सैटरडे और नेक्स्ट वेनसडे तक जो आज का ऑपरेशन है उसको हम वापस एंडोस्कोपी करके देखेंगे कितना हीलिंग हुआ है, क्या स्टेटस है टिश्यू का, और फिर ज़रूरत पड़ेगी तो फिर आगे हम सेकंड स्टेज के लिए उसमें प्रोसीड करेंगे।
मतलब यूँ कह सकते हैं कि अब जो इस तरह के जो मरीज़ आते हैं, जो पेशेंट आते हैं, उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब सूरत में इसका सफल ऑपरेशन हो सकता है। तो यदि इस तरह का कोई भी अगर होता है तो एक्सीडेंट, तो आप सूरत सिविल में आकर इस, इसका इलाज ले सकते हैं।
यस, हाँ, वो मतलब ट्रीटमेंट तो हो सकता है, लेकिन सोसाइटी को हम मैसेज देना चाहेंगे कि मतलब पहले तो ये सब चीज़ें ना ही करें तो बेहतर है। इलाज हमारे पास अवेलेबल है, हम अपने हिसाब से जो भी ऑप्शंस पेशेंट के लिए अ, हमारे पास है, हमारे सेटअप में है या हम हॉस्पिटल में है, वो करते हैं पेशेंट के लिए। लेकिन सबसे पहले रिक्वेस्ट तो यही करेंगे कि मतलब इन सब चीज़ों से दूर रहें और ना करें।
खास करके हमारे साथ जो है एक पेशेंट है, उनके हस्बैंड है, उनसे भी चर्चा करेंगे क्योंकि उनका फर्स्ट जो है, उनके पत्नी का फर्स्ट जो जो ऑपरेशन है वो सफल हुआ है। आपका नाम क्या है?
संजय भाई।
संजय भाई, खास करके बताएं कि किस तरह का जो है ऑपरेशन जो है किया गया है और क्या हुआ था उनको?
उनको एसिड पिया था और अन्नली सब ब्लॉक हो गई थी, खुलने वाली नहीं थी। यहाँ सिविल में आया तो सब हमारा इलाज सही तरह से हुआ तो नली खुल गई।
इससे पहले कहाँ ले गए थे आप?
उससे पहले प्राइवेट हॉस्पिटल में।
अच्छा, क्या खर्च हुआ वहाँ पे हुआ था?
वो तीन साढ़े तीन लाख रुपया चला गया।
और उसके बाद आप सूरत सिविल आए?
हाँ, सिविल आए।
कैसा लगा अभी आपको?
यहाँ बहुत अच्छा लगा।
क्या लगता है फर्स्ट जो स्टेज है ऑपरेशन का पूरा हो चुका है, सेकंड स्टेज में अभी होने वाला है, तो क्या कुछ जो है डॉक्टरों की मदद जो मिली आपको, क्या सर्विस कितना अच्छा लगा आपको?
वो बहुत अच्छी सर्विस मिली है और आगे भी दूसरा ऑपरेशन सही होगा और खाने लगेगी हमारी बीवी।
तो कहीं ना कहीं जो है पेशेंट के जो हस्बैंड है उन, उनका जो कहना है कि कहीं ना कहीं जो ऑपरेशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा, उनको विश्वास है। और इस तरह का जो ऑपरेशन है अक्सर जो है लगभग मुंबई और अहमदाबाद होता था, लेकिन अब साउथ गुजरात की बात करें तो सूरत सिविल में इस तरह का ऑपरेशन जो लेजर से किया जा रहा है वो बेहद जो है सफल ऑपरेशन रहा है। अब सेकेंड जो ऑपरेशन का जो स्टेज है वो जल्द पूरा होगा, इस तरह का जो है डॉक्टर का कहना है। तो कहीं ना कहीं एक सा, एक साफ बात हो जाती है कि डॉक्टर की जो मेहनत है वो इसमें रंग लाती हुई दिखाई दे रही है। सूरत से कैमरामैन सुमित राजपूत के साथ राजेश विश्वकर्मा, ब्यूरो रिपोर्ट।